अस्सलाम वालेकुम। चलिए Urdu for beginners यानी कि U F B class third को स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम लोग स्टडी करेंगे हिंदी में जो बारह खड़ी होती है अ आ इ ई, उसको हम उर्दू में देख लेते हैं कैसे लिखा जाता है और कैसे पढ़ा जाता है। ठीक है, सिंपल मैं यहाँ पर लिख दी हूँ उर्दू में भी और हिंदी में भी पहले से ही। और हाँ, मसलन कुछ लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि उर्दू लिखना बता दीजिए एक एक कर कर, ताकि हम लोग उर्दू लिखना भी सीख जाए। आप तो पढ़ा रही हैं तो उर्दू समझ में तो आ जा रहा है, बट लिखने के लिए आप वीडियो बना दीजिए। तो टेंशन नहीं लीजिए, बिल्कुल बनेगा। देखिए कमेंट तो इसीलिए ना होता है कि आप एजुकेशन जो भी मैं पढ़ा रही हूँ उससे कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर कर आप हम तक पहुँचाएँ, और मेरी ज़िम्मेदारी है कि आपकी हर प्रॉब्लम को मैं दूर करूँ। तो टेंशन नहीं लीजिए, जो अलिफ से लेकर बड़ी ये तक थर्टी एट लेटर है उर्दू को, उर्दू का, उसका मैं एक एक कर कर लिख कर वीडियो बनाकर आपके पास अपलोड करूँगी। आप उसको आसानी से देखकर लिखना भी सीख जाएंगे। ठीक है, सिंपल। तो अब तक चलिए पढ़िए जब तक, और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा, बहुत जल्द आएगा। ठीक है, चलिए अ, सबसे पहले आप उर्दू में क्या, हिंदी में क्या पढ़ते हैं? अ। अ का मैं बता चुकी हूँ, अ किससे बोला जाता है, ये तो बहुत ही आसान है। अलिफ से अ होता है, इस पर ज़बर भी लगा देंगे तो उसको कम्प्लीटली अ पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब देखिए आ, आ का जो प्रोनाउंसिएशन होता है ना, वो कैसे होगा उर्दू में? अलिफ, अलिफ लिख देंगे और उस पर ये वाला मद लगा देंगे। इस डिज़ाइन को क्या कहते हैं? मद। और ये शायद हाँ, ये मैथ में यूज़ होता है, समानुपातिकता का चिन्ह है ना, मैथ में आप लोग पढ़े होंगे। यही समानुपातिकता के चिन्ह को उर्दू में बोला जाता है मद, और ये अलिफ पर लगता है, सिर्फ अलिफ पर। ये अलिफ पर लग गया तो इसका मतलब क्या हो गया? आ। ठीक है, ई, ई को कैसे उर्दू में लिखा जाएगा? अलिफ के नीचे ज़ेर लगा दीजिए, ई हो जाएगा। लेकिन मैं बताई हूँ कि जब भी, भी ज़ेर लगेगा ए का प्रोनाउंसिएशन होता है, जैसे कि अलिफ ज़ेर ए, बे ज़ेर बे, ते ज़ेर ते, तो ठीक है ए का प्रोनाउंसिएशन भी होता है, लेकिन ई बनाना है तो अलिफ के नीचे ज़ेर लगा देंगे तो भी ई बन जाएगा। ठीक है, तो अलिफ ज़ेर ई आप बोल सकते हैं, सिंपल। अब ये देखिए, ये बड़ी ई है, ये छोटी ई थी, ये बड़ी ई है, तो बड़ी ई को उर्दू में कैसे लिखेंगे? अलिफ ज़ेर, अलिफ ज़ेर तो रहेगा, अब उसमें एक ये ये जोड़ देना है, छोटी वाला ये, छोटी ये जोड़ देंगे तो अलिफ ये ज़ेर ये, अलिफ ये ज़ेर ई आप लोग बोल सकते हैं। तो उर्दू में बड़ी ई को क्या बोलेंगे? अलिफ ये ज़ेर ये। ठीक है, लिखने का टेंशन नहीं लीजिए, मैं बता दूंगी। ठीक है, सिंपल। छोटा ऊ को उर्दू में क्या बोलते हैं, कैसे लिखते हैं? अलिफ पेश ओ, ठीक है, इसको ओ पढ़ा जाता है, पेश इस तरह होता है ना पेश, इसको इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होता है? ओ। जैसे कि अलिफ पर पेश लग जाएगा तो अलिफ पेश ओ, बे पे पेश लग जाएगा तो बे पेश पो बो, पे पे पेश लग जाएगा तो पे पेश पो, यानी कि ओ का प्रोनाउंसिएशन। लेकिन यहाँ पर ऊ भी बोला जा सकता है कि अलिफ पेश ऊ, छोटा ऊ है तो सिंपली बोल सकते हैं ना। अब देखिए बड़ा ऊ है तो बड़ा ऊ बनाने के लिए अलिफ पेश तो ओ रहेगा ही, उसके साथ साथ ये सिर्फ वाव जोड़ देना है। क्या जोड़ देना है? वाव, ठीक है। तो अलिफ वापस ऊ हो जाएगा, ठीक है। और इसी से वर्ड बनेगा। जितना भी मैं क ख ग घ बताई हूँ उर्दू में, अलिफ से लेकर बड़ी ए तक बनाई हूँ, बताई हूँ, और ये जो अ आई बता रही हूँ, ये तीनों हो गया। उसके बाद आप लोग सिंपली दो तीन लेटर का वर्ड बनाना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो देखिए बड़ा ऊ से अलिफ वापस ऊ हो गया, ठीक है। अब देखिए ए, ए क्या है? ए का कैसे होगा? अलिफ ये ज़रिए, यहाँ पर अलिफ ये ज़ेर ई हो रहा था, ये छोटी ये है और ये बड़ी ये है, ये छोटी ये होता है और ये बड़ी ये होता है, सिंपल। तो ये बड़ी वाला ए कैसे बनेगा? अलिफ ये ज़ेर ए, ठीक है। अब बड़ा ये ए कैसे होगा? ए देखिए ये ज़ेर था यहाँ पर, अलिफ ये ज़रिए, अब इस पर ज़बर लग जाएगा तो अलिफ ये ज़बर ए, ए बनाना है तो ज़बर लगा देना है, ए बनाना है तो ज़ेर लगा देना है। हर्फ तो वही रहेगा, बस ज़बर ज़ेर चेंज करना है। तो ज़ेर रहेगा तो ए और ज़बर लगा देंगे ऊपर, यानी कि क्या हो जाएगा? अलिफ ये ज़र ए, ठीक है। तो अ आ ई ई उ उ ए ए हो गया। ओ, ओ को इस तरह लिखा जाता है, ओ, अलिफ पर सिर्फ पेश लगा दीजिए, ओ हो जाएगा। देखिए यहाँ पर दो चीज़ दिख रही है, यहाँ पर अलिफ पेश ओ है, यहाँ पर अलिफ पेश ओ, कोई बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अलिफ वापस ओ भी हो सकता है, अलिफ वापस ओ, और कभी-कभी अलिफ पेश ओ भी पढ़ा जाता है, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अलिफ पेश ओ कभी-कभी आप लोग उ अलिफ पेश को कभी उ पढ़ेंगे और कभी ओ पढ़ेंगे। यहाँ पर अलिफ वापस को कभी बड़ा उ पढ़ेंगे तो कभी ओ पढ़ेंगे। तो ये मैं बताऊंगी कैसे आप लोग लिखेंगे और कैसे पढ़ेंगे, ठीक है। <coughs> तो यहाँ पर अलिफ पेश ओ भी हो सकता है, अलिफ वापस ओ भी हो सकता है, दोनों हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख ही दे रही हूँ डायरेक्ट, अलिफ पेश ओ या अलिफ वापस ओ, ठीक। अब औ, औ को अलिफ वाव ज़बर औ, यानी कि अलिफ के साथ वाव जोड़ दीजिए और ज़बर दे दीजिए तो औ हो जाएगा, सिंपल। अंग, अंग को कैसे लिखते हैं? अलिफ नू ज़बर, अलिफ के साथ नू जो नून जोड़ दीजिए <coughs> और उस पर ज़बर लगा दीजिए, अलिफ नू ज़बर, अलिफ नू ज़बर अंग। और अह अह तो अ का अलिफ पर हे जोड़ दीजिए, इसको हे बोला जाता है, छोटा सा गोल होता है, वैसे गोल नहीं होता है, हल्का सा टेढ़ा होता है, ठीक है। तो अलिफ हे ज़बर अह, तो ठीक है, तो यहाँ तक अ आ इ ई उ अ अ हो गया। लिखने का टेंशन नहीं लेना है आपको। इस अब इसके बाद ही नेक्स्ट वीडियो आएगा अलिफ बे ते से कैसे लिखना है, एक एक कर कर मैं बताऊंगी, आप लोग लिखना भी सीख जाएंगे। तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।